हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज का पंचांग 6 जून सन 2020, दिन शनिवार, कृष्ण पक्ष, आषाढ़ मास, संवत 2077, राहु काल 9 से 10:30, दिशाशूल पूर्व दिशा, तिथि प्रतिपदा, प्रतिपदा को पड़वा भी कहते हैं, और आज नक्षत्र ज्येष्ठा है, यानी कि आज के दिन जो जातक पैदा होंगे वो गंडमूल नक्षत्र की श्रेणी में कहलाएंगे। गंडमूल क्या होता है? हमारे 27 नक्षत्रों में से 6 नक्षत्र ऐसे होते हैं जिनमें जब कोई भी जातक पैदा होता है तो वो गंडमूल की श्रेणी में माना जाता है। उसके लिए विशेष पूजा, विशेष उपचार, विशेष दान पुण्य करने का संकेत हमारे ऋषियों ने हमें शास्त्रों में बताया है। उन्हीं संकेतों में से एक बात मैं भी आज आपसे करना चाहता हूँ। अंगों का फड़कना, ये भी हमें शुभ अशुभ संकेत देते हैं। हालांकि इस पर हमने एक पूरा स्वतंत्र वीडियो बनाया है बहुत पहले, वो आप अच्छे से सुन सकते हैं। इसमें भी आपको कुछ मैं बताना चाह रहा हूँ। अंग जो हमारे फड़कते हैं, या इसको हम फड़कना या फड़कना कह सकते हैं, अंगों का जो फड़कना होता है इसके अंदर एक बहुत बड़ा रहस्य छिपा होता है। हमारे जो अंग हमें इशारा देते हैं वो हमारे समय में आने वाली शुभता और अशुभता का बहुत अच्छे से ब्यौरा देते हैं। ठीक है, कई बार मिसाल के तौर पे थोड़ा सा सुनिएगा, जब आप थोड़ा सा इस सब्जेक्ट को गंभीरता से लेंगे ना तो आपको इसमें गंभीर बातें समझ में आने लगेंगी। अब कई बार हमारा समय बहुत विपरीत चल रहा होता है, हम बहुत परेशानियों में फंसे होते हैं और ऊपर से हमारे अंग फड़कने लगते हैं और ख़ास तौर से हमारी आँख। तो उस वक्त में कई बार और समय विपरीत आ जाता है। अब इसे ऐसे जानें, महिलाओं का लेफ्ट भाग फड़कना यानी कि लेफ्ट आई का फड़कना, लेफ्ट भाग का फड़कना शुभ होता है। पुरुषों का दायां भाग, राइट साइड का फड़कना शुभ होता है। अब ये शुभ और ये अशुभ, महिलाओं का लेफ्ट शुभ और राइट अशुभ, पुरुषों का लेफ्ट अशुभ राइट शुभ, समझ गए। अब हम किसी बड़े परेशानी में घिरे हैं, ऊपर से विपरीत अंग फड़क जाए, यानी कि जो हमारे लिए अशुभ है, तो उस वक्त में घबराना नहीं चाहिए, बल्कि वक्त आपको समझा रहा है कि देखो आप परेशान हैं और मुसीबत और गहरा सकती है, मुसीबत और बढ़ सकती है। उस समय में क्या करना चाहिए? उस वक्त में जो भी हम उस मुसीबत से लड़ने का प्रयास कर रहे हैं, उस प्रयास को और सावधानी के साथ बढ़ा देना चाहिए। बहुत लोग इन चीज़ों को अंधविश्वास मानते हैं, बहुत लोग विश्वास मानते हैं, बहुत लोग ऐवें ही मानते हैं। अपनी अपनी इच्छा है, जैसे मर्जी मानिए। लेकिन भारतीय सनातन शास्त्र में छोटी छोटी गहराइयों को पकड़ा गया है। ऐसा नहीं है छोटी छोटी बातों के ऊपर अध्ययन किया गया है। जी हाँ, तो इसलिए ये अंग फड़कना भी एक बहुत रहस्यात्मक तथ्य है और इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें छिपी होती हैं। बाय the way, आप किसी काम से हिम्मत हार रहे हैं, किसी समस्या से आप जूझ रहे हैं और आपका सही वाला अंग फड़कने लग जाए, पुरुषों का दायां और महिलाओं का बायां, निश्चित जानिएगा ये संकेत ये कहता है आप चिंता ना करें, वक्त आपकी मुट्ठी में आने वाला है, वक्त आपका साथ देगा, अब आपका समय सुधरेगा, अब आपके दिन अच्छे लौटेंगे, या आज आपका ये काम बनने का पूरा आसार है। जान लड़ा दीजिए अपनी, पूरी मेहनत कर दीजिए। तो कहीं ना कहीं ये संकेत हमारे हौसले को भी बढ़ाते हैं और हमारा जब नेगेटिव अंग फड़कता है तो हौसला कमज़ोर नहीं करना चाहिए, बल्कि समझना चाहिए कि कोई वजह, कोई संकेत हमें समझा रहा है कि बेटा तैयार हो जाएं, युद्ध की तैयारी करें, अर्थात उस बुरे वक्त से लड़ने की अच्छे से तैयारी करें। तो कभी भी इन अंगों के फड़कने को लेकर के आप लोग विचलित ना हो। यहाँ मुझे माँ जानकी मैया सीता याद आती है। जब अशोक वाटिका में व्यथित हृदय के साथ सीता माँ थी और अंतिम चरणों में माँ सीता की खोज चल रही थी, तो माँ सीता बहुत परेशान हो गई थी। ऊपर से रावण की ताना कसी, ऊपर से इस प्रकार से विरह की स्थिति, व्यथित हृदय को लेकर के भगवती बड़ी बोझल सी अपने आप को महसूस करती थी। तो भगवती ने देखा कि एक दिन उनके वाम अंग फड़के, एक दिन उनके वाम अंग फड़के। महिलाओं को कहा ना, महिलाओं का बायां हिस्सा, लेफ्ट हिस्सा फड़कना शुभ माना जाता है। तो भगवती परेशान थी, बहुत व्यथित थी, भाई वो तो उनकी लीला थी जो भी था, लेकिन जब उनके बाएं अंग फड़के उनमें हौसला आया। क्या लिखा राइटर ने?
व्यथित हृदय सती साध्वी शुभ लक्षणा सीता जब पति विरह और रावण के त्रास से अत्यंत व्याकुल थी, उस समय मन में नाना भांति के विचार कौंध रहे थे। उनका बायां नेत्र, बाईं भुजा, बायां अंग जब फड़कने लगे, सोने के समान रंग वाला रेशमी पीतांबर तनिक सा खिसकने लगा, फड़कने लगा, जो भावी समय की सूचना देने लगा। विम्बा फल जैसे ओष्ठों, सुंदर नेत्रों, मनोहर भौहों, धनुष जैसी बाकी ब्रोनियों तथा श्वेत उज्जवल दांतों से सुशोभित उनका मुख राहु के ग्रास से मुक्त हुए चंद्रमा की भांति प्रकाशित हो उठा। खिल उठी और मन में एक विश्वास जगा और जो मर्द मन हृदय बुझा हुआ था उसमें आशा की ज्योतियां प्रज्वलित हो उठी। और आप पढ़ते भी होंगे, सभी पढ़ते होंगे, पढ़ते हैं ना घर के अंदर एक स्तुति, और उसमें अंतिम में क्या लिखा तुलसीदास जी ने, जानी गौरी अनुकूल सिय ही हरसुन जाई कही, मंजुल मंगल मूल वाम अंग फरकन लगे। अक्सर आप इस स्तुति को जरूर सब अपने अपने घर में पढ़ते होंगे। भगवान श्री राम जी की ये स्तुति सबने पढ़ी होगी और इसमें वाम अंग फरकन लगे, जो हमारे शास्त्रों में जो चीज़ें हमें बताई गई हैं क्या वो गलत है? तो इसीलिए प्रमाण है एक एक चीज़ का प्रमाण दिया गया है भगवान के माध्यम से भी, भगवती के माध्यम से भी, ऋषियों के माध्यम से भी, प्राचीन पुस्तकों के माध्यम से भी। शर्त है हम अपने धर्म को मानते नहीं, हम अपने धर्म की मजाक उड़ाते हैं। अरे क्या बात कर रहे हैं आप, क्या सोच रहे हैं आप? हमारे धर्म में छोटी छोटी चीजों को, को पकड़ा गया है, छोटे छोटे नुक्तों को, छोटे छोटे कोमा क्रॉस बिंदुओं को रिसर्च की गई है उनके ऊपर। आप इस बात को नहीं सोचते, ये सोच लेते हैं आ, आ, आ अंग फड़कने लगे, ये भी एक वहम फैला दिया, अंधविश्वास। अरे क्या अंधविश्वास हो गया? अंग फड़के आपका आदमी पूरा फड़क जाए आप तब कुछ नहीं समझते। हमारे यहाँ छोटी से छोटी चीज़ों के ऊपर अध्ययन किया गया। इस बात को समझें, आज का यूथ इस बात को ज़रूर समझे। आज की इस प्रकार की नकारात्मक फिल्में हमारे बच्चों के जो मानसिक धरातल है उसको कमज़ोर बना रही हैं। आज की बहुत सारी शिक्षा जिसमें बच्चा ना इधर का रहता ना उधर का रहता, भगवान की डेफिनेशन पूछने लगता है, कहाँ है भगवान, दिखाओ कैसा है भगवान। तो बड़ा दुर्धर सा समय हो गया है। मैं तो आपसे यही निवेदन करता हूँ, अगर हमारे शास्त्रों में कुछ लिखा है तो आप उसे विश्वास करिए, अपने ऋषियों को मानिए, अपने ऋषियों की सच्चाई को मानिए। एक हनुमान चालीसा में आपने देखा, सुंदर हनुमान चालीसा में राम अष्टक है, बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं छोटी छोटी किताबों में। मिसाल के तौर पे जैसे यही गीता प्रेस की श्री हनुमान चालीसा की बुक है, इसमें हनुमान अष्टक आपको मिलेगा, बजरंग बाण इसमें आपको मिलेगा, इसी में आपको श्री राम स्तुति मिलेगी, इसी में आपको हनुमान चालीसा मिलेगी। तो अगर हमारे ऋषियों ने कुछ कहीं लिखा है तो मेरे दर्शकों उसे आप समझने और मानने का प्रयास करें, बाकी आपकी इच्छा है। आइए समय हो चला आज की ध्यानमाला से जुड़ने का। जुड़ते हैं आज की ध्यानमाला में प्रभु श्री राम से।
ॐ रामो राजमणि सदा विजयते, रामं रमेशं भजे। रामेण विहता निशाचरचमू रामाय तस्मै नमः। रामा नास्ति परायणं परतरं रामस्य दासोऽम्यहम्। रामे चित्तलया सदा भवतु मे भो राम मामुद्धर। राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यं राम नाम वरानने। आदो राम तपोवनं दिगमनं हत्वा मृगं काञ्चनं वैदेहीहरणं जटायुमरणं सुग्रीवसंवासनं बाले निग्रहणं समुद्रतरणं लङ्कापुरे दाहनं पश्चाद्रावणकुम्भकर्णहननम् एतद्धि रामायणम्। एतद्धि रामायणम्।
कवच बना लें, ध्यान करें, राम जी का आशीर्वाद हमारे ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। देखो दर्शकों, रोज़ कुछ ना कुछ चर्चा में हम आपको बताते रहते हैं। बहुत लोगों को कटुता भी लगेगी और बहुत लोगों की कटुता और उपहास हमें झेलना पड़ता है, लेकिन इसमें भी हमें प्रसन्नता आती है।
हम अपने धर्म की बात कर रहे हैं, हम अपने ऋषियों के बताए हुए मार्ग को आप तक पहुंचा रहे हैं। हम एक डाकिया हैं, एक पोस्टमैन हैं, एक चिट्ठी आप तक पहुंचा देते हैं। जो ऋषियों ने हमें चिट्ठी लिखी, समझाया, जो बताया, समझ रहे हैं ना मेरी बात, आप तक हमारा पहुंचाने का कार्य ये सुचारू रूप से चलता रहेगा। अब आते हैं अपनी astrology बात पर। astrology के हिसाब से बहुत लोग हमसे जो परामर्श इन दिनों में लेना चाहते हैं या व्यक्तिगत रूप से हमसे मिलना चाहते हैं, तो व्यक्तिगत रूप से मिलने की स्थिति अभी सामान्य नहीं है। इस स्थिति में आप हमसे केवल परामर्श ले सकते हैं टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट। उसके लिए सुबह 10 से शाम 6 के बीच में, चाहे आप देश में रहते हैं या आउट ऑफ इंडिया में रहते हैं, आप फ़ोन करके अपनी अपॉइंटमेंट फिक्स कर सकते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
गुरु जी से मैं तब से जुड़ा हूँ जब जब से वो एक चैनल आती थी पी सेवन, उसके उसी से मैं जुड़ा हुआ था। और गुरुदेव से हमारी जब मुलाकात हुई तो मैं आश्चर्यचकित रह गया। जब उन्होंने हमसे बताया कि आपके साथ ऐसे ऐसे हुई, तो मैं इतना आश्चर्य हो गया कि इन्हें कैसे मालूम, और इतना बढ़िया इन्होंने बताया इन्होंने, जिसके वजह से मैं आज तक उनसे प्रभावित हूँ। और इनका बन-, बताने का शैली वगैरह इतनी बढ़िया है जो हम अपने क्लास के टीचर से भी उतना बढ़िया नहीं समझ पाते थे। ये हमें बहुत पसंद आई। और दूसरी बात कि इनके साथ जितने भी मैं जुड़ा, जब से जुड़ा रहा, जो भी समस्या आई, मैं बहुत ही अच्छा तरह से मेरे सॉल्व होते चले गए। और आज तक हमारे स-, मैं उनके आशीर्वाद से मैं बहुत सुखी हूँ। और मैं यही कहूँगा, सभी लोगों से आ-, आग्रह करूँगा कि ये पहले इनकी बात करें, समझें, देखिए कैसे इन्होंने अपना रूप दिखाया। और मैं इनसे बहुत प्रभावित हूँ और मुझे बहुत ही फ़ायदा हुआ है।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिलें प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।